करने वाले हैं। इसमें हम सबसे पहले थ्योरी सेक्शन को कवर करेंगे और इसके साथ साथ ही हम लोग इसका एमसीक्यू भी करने वाले हैं। इस सेक्शन को करने के बाद यहाँ से आपका किसी भी प्रकार का कोई प्रश्न नहीं छूटे नहीं छूटेगा। तो चलिए आप लोग वीडियो को अंत तक बने रहें ताकि इनका लाभ उठा सकें। चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग समास पढ़ेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है Bihar Civil Court के रिगार्डिंग, क्योंकि यहाँ से दो से तीन प्रश्न जो है सभी, चाहे वो Reders के हो, प्यून का हो या Clerk का हो, सभी में पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग समास को पढ़ते हैं। समास कहते किसको हैं, आइए इसके बारे में कुछ हम लोग जान लेते हैं। समास कहते किसको हैं, तो समास उसको कहते हैं दो या दो से अधिक पदों के मेल से बने शब्द को समास कहते हैं। अब समास में कई पदों का मेल होता है। समास में कई पदों का, अभी जस्ट इसके परे दो या दो से अधिक पदों के मेल से बने शब्द को ही समास कहते हैं। तो इसमें होगा समास पदों का मेल होता है, कई पद मिलकर एक पद बन जाते हैं और इन पदों के बीच का विभक्ति चिन्ह लुप्त हो जाता है। पदों का पहला और कभी अंतिम पद प्रधान होता है, कभी सभी पद प्रधान होते हैं, कभी कोई अन्य पद भी प्रधान होता है। ये सब उदाहरण है। अब समास की भेद की बात की जाए, यहाँ से मुख्य रूप से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो समास के भेद की बात की जाए तो छह भेद हैं: तत्पुरुष समास, कर्मधारय, बहुव्रीहि, द्वंद्व, द्विगु और अव्ययीभाव समास। यही छह जो है इसी के बारे में प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे तत्पुरुष समास की। तो तत्पुरुष समास कहते किसको हैं? तो तत्पुरुष समास की अगर बात करें, इसमें पहला पद प्रायः संज्ञा या विशेषण होता है। याद रखिएगा, पहला पद जो होगा संज्ञा या विशेषण होगा और दूसरा पद जो होगा संज्ञा होता है और दूसरा पद प्रधान होता है। पहला पद नहीं, द्वितीय पद जो होगा प्रधान होगा। पहला पद जो होगा या तो संज्ञा हो सकता है या सर्वनाम हो सकता है, लेकिन द्वितीय पद जो होगा वो संज्ञा ही होगा और दूसरा द्वितीय पद होगा प्रधान होगा, उसको तत्पुरुष समास कहते हैं। पहले पद में कर्ता को छोड़ से सभी कारक पद आते हैं, किंतु समाप्त होने पर उनके विभक्ति चिन्हों का लोप हो जाते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में हम लोग समझेंगे। देखिए, तत्पुरुष समास से ही ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। तत्पुरुष समास के जो होते हैं कर्म तत्पुरुष, इसके अलग अलग प्रकार के क्या है, भेद है। पहला होता है कर्म तत्पुरुष। तो कर्म तत्पुरुष जो होता है ये होता है स्वर्ग प्राप्त, स्वर्ग को प्राप्त, ठीक है, स्वर्ग को प्राप्त।
सिर तोड़, सिर को तोड़ने वाला, चिरमार, चिड़ियों को मारने वाला, ये कर्म तत्पुरुष समास के उदाहरण है। अगर इसमें से पूछ लिया जाए कि किस तत्पुरुष समास के, तो कर्म तत्पुरुष उसको कहते हैं जिसमें को विभक्ति आए, ठीक है। स्वर्ग प्राप्त यानी स्वर्ग को प्राप्त, सिर तोड़ यानी सिर को तोड़ने वाला, और चिरमोर चिड़ियों को मारने वाला। तो ये जो होगा कर्म तत्पुरुष समास के उदाहरण है। दूसरा करण तत्पुरुष की अगर बात करें तो करण जो होगा इसमें से से विभक्ति, जैसे पद दलित, पद से दलित है, रस भरा, रस से भरा हुआ है, मद माता, मद से माता, इसको कहते हैं करण तत्पुरुष। करण से याद रखिएगा, करण से संपादन के लिए, करण से संपादन के लिए, तो संपादन के लिए रसोई घर, रसोई के लिए, रसोई के लिए घर, देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, पुत्र शोक, पुत्र के लिए शोक, ये हो जाएगा संप्रदान तत्पुरुष समास। और आगे जो होता है अपादान, अपादान जो होता है, अपादान जो होता है, अपादान जो होता है इसमें होता है से, यानी नेत्रहीन, नेत्र से हीन, राजभ्रष्ट, राज से भ्रष्ट, धनहीन, धन से हीन, ठीक है, ये अपादान तत्पुरुष हो जाएगा, इसमें से विभक्ति का हो जाएगा। संबंध तत्पुरुष की बात करें, अन्न से अन्नदान, अन्न का दान, अपादान से संबंध का के, ठीक है, श्रमदान, श्रम का दान करें, राजभवन, राज का भवन, अधिकरण में पर, अधिकरण क्या होता है, अधिकरण में पर, तो अधिकरण जो होगा पुरुषोत्तम, पुरुष में उत्तम, दानवीर, दान में वीर, नरोत्तम, नरों में उत्तम, ध्यानमग्न, ध्यान में मग्न, तो ये अधिकरण हो जाएगा। यही अब है कर्मधारय समास। कर्मधारय समास किसको कहते हैं? देखिए कर्मधारय समास जो होता है, कर्ता तत्पुरुष को ही कर्मधारय कहते हैं, कर्ता तत्पुरुष को ही कर्मधारय करते हैं। कर्ता प्रायः, कर्ता जो होता है प्रायः प्रथम विभक्ति के पूर्व और उत्तर पद विशेष विशेष के रूप में हो सकते हैं, अतः यह विशेष विशेष पदों के समास हैं। जैसे नवयुक्त, नव है जो युवक, पीताम्बर, पीत है जो अंबर, परमेश्वर, परम है जो ईश्वर, नीलकमल, नील है जो कमल, इसे कर्मधारय समास कहते हैं। I hope आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। अब हम लोग बात करते हैं तृतीया, बहुव्रीहि समास के। तो बहुव्रीहि समास देखिए, इसमें होता है कोई भी पद प्रधान नहीं होगा। बहुव्रीहि समास की बात करें तो इसमें कोई भी पद जो होता है प्रधान नहीं होता, इसका समस्त पद जो होता है किसी अन्य पद विशेष होता है, विशेष सॉरी विशेषण होता है, अर्थात समस्त पद किसी अन्य का बोध कराते हैं। मतलब बहुव्रीहि समास उसको कहते हैं जिसका कोई पद जो होगा प्रधान नहीं होगा, बल्कि किसी अन्य पद का विशेषण होता है, यानी कि इसका अर्थ जो होगा किसी अन्य अन्य का बोध कराएगा, अन्य शब्दों का बोध कराएगा। समस्त पद जो है किसी अन्य शब्द अर्थ बताएगा, इसे ही हम लोग बहुव्रीहि समास कहते हैं। जैसे चंद्रशेखर, चंद्र है शिखर, सिर पर जिसके महादेव है, यानी महादेव के लिए ये कहा गया है। चतुरानन, चार है आनन जिसके ब्रह्मा, वीणा पानी, तो वीणा है पानी जिसके, तो सरस्वती के लिए कहा गया है। नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, यानी शिवजी के लिए कहा गया है। मतलब कि देखिए बहुव्रीहि समास उसको कहेंगे जिसका कोई पद प्रधान नहीं है और समस्त पद जो होता है एक अलग अर्थ देता है। जैसे नीलकंठ जो है ये शिवजी को कहा गया है और दशानन जो है रावण को कहा गया है, तो इसका अर्थ अलग दे रहा है, इसका कोई पद जो है प्रधान नहीं है और यह एक क्या है, विशेषण है। तो I hope आप लोग अच्छे तरीके से बहुव्रीहि समास को समझ गए होंगे, आपको कोई तरह की परेशानी नहीं होनी चाहिए इसको। अब चौथा जो है द्वंद्व समास है। द्वंद्व समास जो होता है सभी पद प्रधान होते हैं। याद रखिएगा द्वंद्व समास जो होते हैं सभी पद जो होते हैं प्रधान होते हैं और इसके योजक अवयव का लोप होता है, योजक अवयव का लोप होता है, जैसे हाथ पाँव, माता पिता, पिता पुत्र, दाल रोटी, पाप पुण्य, भाई बहन, घर द्वार। द्वंद्व समास जो होते हैं सभी पद यानी प्रथम पद और द्वितीय पद दोनों पद जो होते हैं प्रधान होते हैं और इसमें योजक अवयव का लोप होता है। इसमें हाथ पाँव, माता पिता, पिता पुत्र, दाल रोटी, पाप पुण्य, भाई बहन, घर द्वार, इस ये है द्वंद्व समास के उदाहरण होते हैं। I hope ये भी आप लोग समझ गए होंगे। और पांचवा जो है द्विगु समास है। यह तत्पुरुष के कर्मधारय भेद का ही समास है। तत्पुरुष का पूर्ण पद विशेषण होता है, तत्पुरुष का जो होता है पूर्ण पद जो होता है विशेषण होता है, जबकि इसका पूर्व पद संख्या विशेषण होता है। तत्पुरुष के नाते इसका उत्तर पद प्रधान होता है। दोनों ही पद कर्ता अर्थात प्रथम विभक्ति के होते हैं, जैसे त्रिलोकी। ठीक है, इसका द्विगु समास उसको कहते हैं जिसका प्रथम पद जो होगा संख्यावाचक और अंतिम पद जो होगा वो संज्ञा होगा, उसी को क्या कहते हैं, द्विगु समास कहते हैं। ठीक है, जैसे पंचवटी, पंचवटी, पंचवटी में देखिए पांच जो है, पंच जो है ये संख्या का बोध करा रहा है, वटी का मतलब होता है वाटिका, ठीक है, तो ये संज्ञा है। तो जिसका प्रथम पद संख्यावाचक और अंतिम पद संज्ञा हो उसी को क्या कहते हैं, द्विगु समास कहते हैं। तो I hope आप लोग द्विगु समास को भी अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। और आखिरी जो बचा हुआ है अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास, इसका पहला पद अव्यय होता है, पहला पद इसका अव्यय होता है और इसका समस्त पद जो होता है क्रिया विशेषण अव्यय होता है। जैसे प्रतिदिन, प्रतिमास, यहाँ पर देखिए प्रतिदिन, प्रति और दिन, ठीक है, इसमें जो है अवयव का लोप है, ये क्रिया विशेषण है। यथासंभव, आजन्म, बेकाम, यथाशक्ति, ये सभी जो है अव्ययभाव समास होता है। इसमें याद रखिएगा इसका पहला पद जो होगा अवयव होता है और समस्त पद जो होता है क्रिया विशेषण, समस्त पद जो होगा वह क्रिया विशेषण होगा और इसका पहला पद जो होगा अवयव होगा। आइए एक बार फिर से हम लोग इसको क्या करते हैं, रिकॉल कर लेते हैं, एक बार इसको फिर से रिकॉल कर लेते हैं शॉर्टकट में। समास के छह भेद हैं, आप लोगों को पता है। कर्म को करण से संप्रदान के लिए, आपादान से संबंध का के की अधिकरण में पर। फिर है दूसरा कर्मधारय, दूसरा है कर्मधारय समास। कर्मधारय समास ध्यान से समझिएगा, कर्मधारय समास में को ही कर्मधारय कहते हैं, कर्ता तत्पुरुष को ही कर्मधारय कहते हैं। कर्ता तत्पुरुष, कर्ता का अर्थात क्या होता है, प्रथम विभक्ति के पूर्व उत्तर पद जो होगा विशेष विशेषण विशेष ही हो जा हो सकते हैं। यह विशेषण विशेष पदों के समास है। जैसे नवयुवक, नव है जो युवक, परमेश्वर, परम है जो ईश्वर, नील कमल, नीला है जो कमल, महात्मा, महान है जो आत्मा। I hope अच्छे से समझ गए होंगे। बहुव्रीहि में आप लोगों को इसमें कोई पद प्रधान नहीं होता, इसका समस्त पद क्या होगा, अन्य पद का विशेषण होता है और समस्त पद के लिए अन्य शब्दों का बोध कराता है उसे बहुव्रीहि कहते हैं। इसका कोई पद बहुव्रीहि समास उसको कहते हैं जिसका कोई पद भी प्रधान नहीं होता है और इसके इसका जो पद जो होगा विशेषण होता है और यह एक अन्य शब्द का बोध कराता है, उसे ही हम लोग बहुव्रीहि समास कहते हैं। जैसे नीलकंठ है तो शिव जी के लिए आता है, दशानंद है रावण के लिए आता है, बीना पानी है जो सरस्वती माँ के लिए आता है। तो ये सभी जो है बहुव्रीहि समास के उदाहरण हैं। द्वंद्व समास, द्वंद्व समास की अगर बात की जाए तो द्वंद्व समास इसके सभी पद प्रधान होते हैं और इसके योजक अवयव का लोप होता है, जैसे हाथ पाँव, माता पिता, पिता पुत्र, दाल रोटी।
और द्विगु समास, द्विगु समास यह तत्पुरुष कर्मधारय के भेद भेद होते हैं। द्विगु समास में जो होता है प्रथम पद संख्यावाचक और अंतिम पद संज्ञा होता है, उसे द्विगु समास कहते हैं। I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। और आखिरी में जो है अव्ययीभाव समास, अव्ययीभाव समास में इसका पहला पद अव्यय होगा और इसका समस्त पद जो होगा क्रिया विशेषण अव्यय होता है। उदाहरण प्रतिदिन, प्रतिमास, यथासंभव। I hope आप लोग समास अच्छे से समझ गए होंगे। आइए अब अब हम इसका एमसीक्यू टेस्ट लगाते हैं। यदि आप लोग अच्छे से थ्योरी सेक्शन को समझ गए होंगे तो एमसीक्यू भी आप लोग आसानी से बना लीजिएगा। चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। अध्याय अब इसका हम लोग करने वाले हैं समास। देखिए पहला जो है कार्यकुशल है। कार्यकुशल जो है कौन सा समास है ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए कार्यकुशल कौन सा समास है ये आप लोगों को बताना है। देखिए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास क्या बोले, जिस समास का उत्तर पद प्रधान हो, उत्तर पद प्रधान हो तथा दोनों के बीच का कारक चिन्ह लुप्त हो। तो देखिए तत्पुरुष में भी कारक चिन्ह लुप्त है, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे धनहीन, स्नानागार एवं कार्यकुशल, ये सभी क्या है, तत्पुरुष समास है। तो ऑप्शन डी इसका क्या होगा, ऑप्शन चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा जो प्रश्न है पर्णकुटी है। पर्णकुटी, पर्णकुटी कौन सा समास होगा, तो ये होगा तत्पुरुष समास होगा। क्या होगा, तत्पुरुष समास होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर एक क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा। तीसरा जो प्रश्न है हानि लाभ। देखिए हानि लाभ अभी जस्ट इसकी चर्चा किए हैं। जिस समस्त पद जो हो दोनों पद प्रधान हो और विग्रह करने पर, याद रखिएगा जिसका दोनों पद प्रधान हो और विग्रह करने पर अथवा एवं या लगता हो उसे द्वंद्व समास कहते हैं। क्या कहते हैं, द्वंद्व समास कहते हैं। द्वंद्व समास किसको कहते हैं, जिसको विग्रह करने पर, जिसका दोनों पद प्रधान हो, ठीक है, और विग्रह करने पर अथवा या या लगता हो उसे द्वंद्व समास कहते हैं। जैसे हानि, हानि में क्या लगता है, हानि या लाभ, या का आ रहा है, या या अथवा, ठीक है, और जिसका दोनों पद प्रधान हो या या अथवा अथवा एवं या लगता हो उसे द्वंद्व समास कहते हैं। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। तो ऑप्शन तीन इसका क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न संख्या चार देखिए, नरसिंह, ठीक है, नरसिंह है, नरसिंह पूछा है कौन सा समास है। देखिए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, कर्मधारय समास। नरसिंह, चरण कमल एवं अधमरा, यहाँ नर विशेष एवं सिंह विशेष है, ठीक है, नर क्या है, विशेषण है, नर क्या है, विशेषण है, एवं सिंह जो है विशेष है, ठीक है, कर्मधारय समास कहलाएगा। जिस जिस समस्त पद का उत्तर पद प्रधान हो एवं पूर्व पद उत्तर पद के विशेषण एवं विशेष का संबंध हो वह कर्मधारय समास कहलाता है। क्या कहलाएगा? कर्मधारय समास। यहाँ पर देखिए नर सिंह में नर जो है क्या है? विशेषण है, जो कि सिंह का विशेषता बता रहा है, ठीक है, और उस सिंह क्या हो गया? विशेष हो गया। तो ऑप्शन तीन इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। देखिए लोक सेवा आयोग में यह प्रश्न पूछा गया है। देखिए प्रश्न संख्या पांच, गृह प्रवेश। गृह प्रवेश, इस प्रश्न का क्या होगा उत्तर? ऑप्शन ए हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। अर्थात गृह में प्रवेश अधिकरण तत्पुरुष हो जाएगा। गृह में प्रवेश, गृह में प्रवेश, ठीक है, अधिकरण में क्या होता है? अधिकरण में पर, तो गृह में प्रवेश होगा, तो ऑप्शन एक हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा। यथासाध्य, यथासाध्य जो होगा वह किस, कौन सा समास होगा? यथासाध्य जो होगा अव्ययीभाव समास होगा, जिसकी चर्चा हम लोग कर चुके हैं। अव्ययीभाव, जिस समास का पूर्व पद अव्यय प्रधान हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। यथासाध्य, यथासाध्य पद यथा एवं अव्यय है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? अव्ययीभाव समास हो जाएगा। तो ऑप्शन दो इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। देखिए प्रश्न संख्या सात, यज्ञशाला। यज्ञशाला की बात की जाए अर्थात यज्ञ के लिए शाला पद संप्रदान तत्पुरुष समास है। कौन है? संप्रदान तत्पुरुष समास है, ठीक है। यज्ञ के लिए शाला संप्रदान होगा, संपादन में क्या आता है? के लिए आता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास का है, ठीक है। यहाँ देखिए साग पात, यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, साग पात, साग पात जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। साग पात अर्थ साग और पात पद द्वंद्व समास है, इसकी जस्ट चर्चा कर चुके हैं। या तो या आएगा या फिर क्या आएगा? अथवा आएगा। साग और पात क्या होगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। ये भी लोक सेवा आयोग का पूछा हुआ प्रश्न है। देखिए पनचक्की, पनचक्की अर्थात पन की चक्की, ये भी तत्पुरुष समास होगा, पन की चक्की, तो क्या होगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो एक क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न संख्या दस, युद्ध भूमि, युद्ध अर्थात युद्ध के लिए भूमि, ये भी देखिए क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। क्या होगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा, युद्ध के लिए भूमि होगा, तो एक नंबर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा।
दीनानाथ, यहाँ देखिए प्रश्न संख्या 11, दीनानाथ पद में दीना विशेषण है एवं नाथ विशेष है, और दीनानाथ क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास, जिसका प्रथम पद क्या होता है? विशेषण एवं द्वितीय पद जो होता है विशेष हो, उसे दीना, उसे कर्मधारय समास कहते हैं। तो एक हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 12, ब्रजपानी, तो ब्रजपानी क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। बहुव्रीहि समास किसको कहते हैं? जिस जिसके समस्त पद कोई पद प्रधान नहीं होता। इसमें देखिए ब्रजपानी किसके लिए कहा गया है? सरस्वती, माँ सरस्वती के लिए कहा गया है, ठीक है। चक्रानी, ब्रजपानी, पंकज आदि ब्रजपानी जिसका अर्थ होता है, सॉरी इंद्र होता है, ब्रजपानी का अर्थ होता है इंद्र होता है, जिसका समस्त पद का कोई पद प्रधान नहीं होता है, ठीक है। और दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद का की ओर संकेत करते हैं। ब्रजपानी किसको कहा गया है? इंद्र भगवान को कहा गया है। इसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। बहुव्रीहि समास किसको कहते हैं? जिसका कोई पद प्रधान नहीं हो और जिससे दोनों पद मिलकर एक अन्य तीसरे पद की ओर संकेत करता है, उसे ही द्वंद्व सॉरी बहुव्रीहि समास कहते हैं। जैसे यहाँ चक्रानी हो गया, चक्रानी, ब्रजमा, ब्रजपानी, ये सभी जो है पंकज, ये सभी जो है ब्रज, ये सभी जो होता है इंद्र के इंद्र के लिए इस्तेमाल किया गया है। देखिए प्रश्न संख्या 13, जन्मांग। जन्मांग जो है अर्थात जन्म से अंधा, तत्पुरुष समास होगा। जन्म से अंधा तो क्या होगा? तत्पुरुष समास होगा। तो ऑप्शन नंबर 4 इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 14, देवासुर। देवासुर, देव और असुर, देव और असुर, यहाँ पर देखिए देव और असुर क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। द्वंद्व, देव और सुर, द्वंद्व समास हो जाएगा। तो ऑप्शन 4 इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 15, नील कमल। नील कमल, नील क्या है? विशेषण है, और कमल क्या है? विशेष है। तो इसको क्या कहेंगे हम लोग? कर्मधारय समास कहेंगे। तो ऑप्शन 3 इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। राजपुरुष, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करते जाइए, राजपुरुष क्या होगा? कर्मधारय समास हो गया, ठीक है, कर्मधारय समास हो जाएगा। तो ऑप्शन 1 इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। देखिए आगे है सौ परिवार। सौ परिवार क्या होगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। इसमें देखिए सौ परिवार में देखिए इसमें कोई पद प्रधान नहीं होता है और यह जो समस्त पद मिलकर एक तीसरे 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 शब्द का की ओर संकेत करता है, इसको क्या कहते हैं? सौपरिवार। इसको क्या कहते हैं? बहुव्रीहि समास कहते हैं। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे जो प्रश्न है रामानुज, इतना प्रश्न करके जाइए ताकि इसमें कोई भी प्रश्न आपको एग्जाम में नहीं छूटे। रामानुज, आप लोग पूरे वीडियो को देखिए, हम इसका स्क्रीनशॉट भेजेंगे एग्जाम होने के बाद। देखिए यहाँ से प्रश्न आते हैं डायरेक्टली या नहीं। रामानुज, रामानुज का अर्थ होता है राम का अनुज। ये क्या होगा? राम का अनुज, तो ये हो जाएगा तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो ऑप्शन एक इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। देखिए नवग्रह, ये भी हम लोगों ने डिस्कशन में किया, जिसका समस्त पद का पूर्व पद संख्या विशेषण, नव क्या है? संख्या पद, और ग्रह क्या है? संज्ञा है। तो क्या बताए थे? जिसका पूर्व पद जो होता है संख्यावाचक और अंतिम पद जो होता है वो संज्ञा हो, उसे द्विगु समास कहते हैं। तो ऑप्शन एक इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। देखिए प्रश्न को इतनी बार बनाना है कि आपको हर <clears throat> याद हो जाए। रणवीर, देखिए यहाँ पर रणवीर दिया हुआ है। रणवीर जो होता है रण का वीर, रण का वीर हो जाएगा। तो तत्पुरुष समास आंख मूंद कर मारिए, तत्पुरुष समास ऑप्शन चार इसका क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा। देशांतर, देशांतर देखिए कर्मधारय समास होगा। देशांतर क्या होगा? कर्मधारय समास होगा। देखिए यहाँ पर इकतीस क्या है? इकतीस। यहाँ पर देखिए इकतीस संख्यावाचक है, लेकिन अगर ये कहिएगा कि द्वंद्व समास होगा इकतीस एक और <clears throat> तो संग क्या है? द्वंद्व समास किसको कहते हैं? जिसका पहला पद जो होता है, जिसका पहला पद जो, सॉरी द्विगु समास किसको कहते हैं? जिसका पहला पद जो होता है संख्यावाचक और अंतिम पद संज्ञा होता है। लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो है एक और तीस आता है। क्या रहा है? एक और तीस का रहा है। तो एक और तीस और या अथवा का जब योजक आएगा तो क्या होगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। तो ऑप्शन तीन इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। स्वधर्म, स्वधर्म का क्या होता है? सत्य और जो धर्म, कर्मधारय समास होगा। सत्य है जो धर्म, तो कर्मधारय समास हो जाएगा। सत्य है जो धर्म। आगे देखिए चौराहा, चौराहा चारों राहों का समूह, चार संख्यावाचक है और विशेषण चौराहा है, तो क्या होगा? द्विगु समास हो जाएगा। तो ऑप्शन चार इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा।
आगे है नवरत्न। नवरत्न का अर्थात होता है नवरत्नों का समूह। पद द्विगु समास होगा। क्या होगा? द्विगु समास होगा। द्विगु समास पता ही है आप लोगों को। अब है रोग पीड़ित। रोग पीड़ित, रोग से पीड़ित पद तत्पुरुष समास होगा। रोग से पीड़ित क्या होगा? तत्पुरुष समास होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर 27, वनवास अर्थात वन में जो वास करता है उसको क्या कहते हैं? वनवास, तत्पुरुष समास हो जाएगा। आगे है भवसागर। भवसागर क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास हो जाएगा। भवसागर क्या होगा? कर्मधारय समास हो जाएगा। क्या होगा? कर्मधारय समास हो जाएगा। ठीक है, 29 इतना प्रश्न कर लीजिए कि किसी भी प्रकार का एग्जाम में प्रॉब्लम ना हो। रात दिन, ठीक है, रात दिन, देखिए यहाँ पर रात दिन अर्थात रात और दिन क्या होगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। तो ऑप्शन 3 इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। द्वंद्व समास आप लोगों को पता है जिसके सभी पद प्रधान होते हैं और योजक अवयव लोप हो जाता है, जैसे हाथ पांव, रात दिन, ठीक है, पिता पुत्र, दाल रोटी, ये सभी द्वंद्व समास के उदाहरण हैं। आगे देखिए है त्रिफला। त्रिफला, तो यहाँ पर देखिए त्रिफला पद जो होगा वो क्या हो जाएगा? <clears throat> त्रिफला जो होगा वो हो जाएगा द्विगु समास हो जाएगा। द्विगु समास में क्या बताए हैं? पूर्व पद जो होगा संख्यावाचक, 3 का उदाहरण आ रहा, और फल क्या है? ये संज्ञा है, जिसका पहला पद संख्यावाचक और अंतिम पद संज्ञा हो उसे हम लोग क्या कहते हैं? द्विगु समास कहते हैं। तो क्या हो जाएगा? 3 हो जाएगा, ऑप्शन 3 हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 31, राजपुत्र, ठीक है, राजपुत्र का अर्थ होता क्या? राजा का पुत्र, तो क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा, राजा का पुत्र हो जाएगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? संबंध तत्पुरुष समास हो जाएगा। संबंध तत्पुरुष, संबंध का के की होता है, तो राजपुत्र है तो राज, राजा का पुत्र तो का आ जाएगा, तो संबंध तत्पुरुष समास। तो यहाँ पर तत्पुरुष सिंपल सा दिया हुआ तो तत्पुरुष हो जाएगा, ऑप्शन 2 इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न संख्या 32, गुरु दक्षिणा, क्या दिया हुआ है? गुरु दक्षिणा। गुरु दक्षिणा पद तत्पुरुष समास होगा। ठीक है, गुरु दक्षिणा जो होगा पद तत्पुरुष समास होगा। गुरु के लिए दक्षिणा, गुरु के लिए दक्षिणा, तो गुरु के लिए दक्षिणा क्या हो जाएगा? संप्रदान तत्पुरुष हो जाएगा। तो ऑप्शन तीन इसका भी सही उत्तर हो जाएगा। विद्यार्थी, प्रश्न संख्या तैंतीस जो है विद्यार्थी है, विद्यार्थी में क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास। अब कर्मधारय समास किसको कहते हैं? तो कर्मधारय में क्या बताए हैं? कर्मधारय का कर्ता तत्पुरुष हो, कर्मधारय कर्ता अर्थात प्रथम विभक्ति पूर्व और उत्तर पद विशेषण एवं विशेष रूप में हो जाते हैं। जैसे विद्यार्थी, ठीक है, जैसे पीताम्बर होता है, पीत है जो अंबर, महात्मा महान हो जो आत्मा, उसी प्रकार विद्या, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास। तो ऑप्शन टू इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, सुपुरुष, थर्टी फोर जो है सुपुरुष है, अर्थात सुंदर है जो पुरुष, ये क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास हो जाएगा। ये भी क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास हो जाएगा, सुंदर जो है पुरुष। प्रश्न संख्या थर्टी फाइव, गिरह कट, गिरह कट, प्रश्न संख्या थर्टी फाइव में जो है गिरह कट, ये देखिए गिरह कट है, गिरह कट जो हो जाएगा ये भी हो जाएगा क्या? तत्पुरुष समास। गिरह है जिसका कट, देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, स्टेनोग्राफर में ये पूछा गया था। तन मन धन, तन मन धन जो होगा ये क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास कहते हैं, जिसके सभी पद प्रधान होते हैं और योजक अवयव का लोप हो जाता है, जैसे हाथ पाँव माता पिता, उसी प्रकार तन मन धन, इसका सभी पद प्रधान है। देखिए तन भी है, मन भी है, धन भी है, तीनों पद जो है प्रधान होता है, इसे ही हम लोग क्या कहते हैं? द्वंद्व समास कहते हैं। तो इस प्रकार से इसका ऑप्शन नंबर चार क्या होगा? सही उत्तर होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन क्या पूछा है, जब दो या दो से अधिक पद मिलकर एक नवीन शब्द की रचना करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। उसे क्या कहते हैं हम लोग? उसे क्या कहते हैं? समास कहते हैं। तो ऑप्शन दो इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, जिस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं वहां पर कौन सा समास होता है? तो वहां पर कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि समास होता है। जिस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं वहां पर कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि समास होगा। ये रेलवे में पूछा गया प्रश्न था। प्रश्न संख्या थर्टी नाइन, किस समास के दोनों शब्दों को समानाधिकरण होने पर कर्मधारय समास होता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो ये हो जाएगा तत्पुरुष समास। यहाँ पर देखिए, समझिए बात को, तत्पुरुष समास के दोनों पदों को समानाधिकरण होने पर कर्मधारय समास हो जाता है। ये चीज को आप लोग ध्यान में रखिएगा।
आज के सेट का आखिरी प्रश्न समास के सेट का, विशेषण और विशेष के योग से कौन सा समास बनता है? देखिए प्रश्न किसी प्रकार भी पूछ लिए जाएंगे। तो कर्मधारय, कर्मधारय क्या होता है? प्रथम पद विशेषण और विशेष का योग से क्या बनता है? कर्मधारय समास बनता है। तो I hope आप लोग अच्छे तरीके से इस सेट को समझ गए होंगे और इस प्रकार से आपका समास जो है वह पूर्ण रूप से क्या हो गया, समाप्त हो गया। तो इसके बाद पर्यायवाची शब्द, विपरीतार्थक शब्द, सारे टॉपिक वाइज इस चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बस इतना ही। और इंग्लिश सेट का आज ओ डब्ल्यू एस का सीरीज भी आएगा, ओ डब्ल्यू एस का सीरीज आएगा खास करके सिविल कोर्ट के लिए। तो अभी के लिए बस इतना।